नमस्ते श्राइकार स्लाम वालेकूम उम्मीर कोते हैं से लोग खेरे से होंगे और बहुत ही मज़े में होंगे तो आज मैं लेकर आहीं हूं डॉपर इसार रहमत का वीडियो जो की एक इमोशनल खिलीप है और इसमें डॉपर इसार रहमत दें मेंशन किया है अल्ला का इंसान मुझे नहीं लगता है कि इस पॉयर्ट्री से कुछ भी जैसा होगा इस वीडियो में अभीकर इसके टाइटल में लिखा है अल्ला का इंधान से शिक्वा यू कांट अंडस्टेंड दा हॉली बुप इस वीडियो को स्टार करते हैं और देखते हैं कि इस वीडियो में डॉ करते हैं तो स्टार करते हैं फिराद के वीडियो ये ला जब आता है पहले तो वो मुखातब की बात की नफी करने के लिए ने ने इट इस लाइक डैट ये नफी है ला उक्सिम वे यूम लक्यामा तुमारे खियालाद गलत हैं मैं कियामत की तसम खाता हूँ तो फ़रमाया फला उक्सिम विमवाके नफी हैं वाकिया की क्या मानी है और ये सूरत कौन सी है वाकियाँ इजा वाकियाँ वाकियाँ वाका गिर जाना पड़ जाना ये सितारों के ढूबने की जगे है और अगर तुम जानो तो ये बहुत बड़ी किसम है जो हमने खाई है उस वक्ता इंसान क्या समझता कि सितारे कहां जाते हैं कहां गुरूब होते हैं कहां गिरते हैं आज हमें मालूम है सुरह हामीम सज्दा में जो कहा गया है हम इने अपनी निशानिया दिखाएंगे आफाक और अन्फस में यहां तक कि यह बात वादे हो जाएगी कि कुरान हक है आज हमें मालूम है खला में बलैक होल्स है और ये बलैक होल्स बड़े बड़े सितारों के पिचकने से पिचक जाने से पैदा हुए और जब वो बड़े सितारे पिचकते हैं जो खला पैदा होता है वेकुम उसमें बड़ी ताकत होती है उसके पास से कोई सितारा गुजर जाए उसे खेंच लेता है कमर के अंदर ये बलेक होल्स का तसमूँ इसलिए अन्नाले उस वक्त के लोगों के लिए क्लिए क्लिए चा कहा हरून इसे चूई ही नहीं सकते मगर इंतहाई पाक हस्तियां इसके क्या मानी है पहली बात तो हमें मालूम हो गई मुराद फरिश्टे है बेएदी सफरतिं के रामिं बरारा उसी के शरा हो रही है लो इसी से एक फिकी बसला निकाला गया कि बगेर वजू के हाट नहीं लगा हो लेकिन इसका असल मफ़ूम क्या है वो समझे गुरान की रूह तक कोई नहीं पहुँश सकता जब तक तजकिया नफस नहो गया अगर हुब माल, हुब दुनिया, हुब जा, हुब शौरत की रूह तक आपकी अप्रोच नहीं होगी, मौला ना रूम ने कहा है अगर्चे जरा मैं समझता हूँ कि उन्होंने बहुत सकत अलफाज इस्तेबाल किये माजِ कुरान मखजहा बरदाशते, उस्तखां पेशे सगान दाखते हमने कुरान से उसका मखज ले लिया है, जो एसेंस से वो खेच लिया है हड़ी का गुदा जो है, वो हमने निकाल लिया हड़ीया हमने फेक दी हैं कुत्टों के सामने जो लड़ रहे हैं, इल्म कलाम का मसला है, हैं सिफातِ हक, हक्सِ जुदा या राइद दाद कुरान मखलूक है या नहीं है, गेरे मखलूक है और बड़े हो रहे हैं उसके उपर ये कुत्ते लड़ रहे हैं इन हड़ीयों के उपर हमने उसमें से असल शे निकाल ली, वो क्या है, अल्ला की महब्बत अल्ला की मारिफत ये है असल शे, माज़ कुरान मखजा बरदाशतें, उस्तखां पेशे सगा अंदाखतें तो जब तक इन्सान का बातिन पाक न हो जाए, वो कुरान के छिलकों से खेलता रहेगा चाहे वो कहने को मुफस्र हो, पुरान के बातिन तक कभी नहीं पहुंचे गाए, फी किताब मक्नून, ला यमस्तुहू इल्ल्मतह्रून, तन्जीलू मिर्बिल आलमीन ये थोड़ा थोड़ा करके उतारा गया है रबुल आलमीन की तरफ से, इन्जाल के मानी है, दफ़तन उतार देना, लेलतु कद्र में आया, इन्ना अंजलनाहु फी लेलतु कद्रू, रमदान के बारे में, शहरु रमदान लज़ी उन्जला फीह बाब इफाल, लेकिन तूर पर एक दम नहीं उत्रा, थोड़ा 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 थोड़ा, तेईस बरस में जाकर उसकी तक्मील की, अब देखिए जो शिक्वा किया आला ने, क्या इस जैसी नेमत से तुम मुदाहनत कर रहे हो, बे इतनाई कर रहे हो, इसे पढ़ते नहीं हो, इसे स जुटला रहे हो, गोर कीजिए जुटलाना जो है दो तरह कहा है, एक है जबान से कहना, ये नहीं है, कोई अल्ला का कलाम नहीं है, ये खुरान वगरा सब असातिर अलवलीन हैं, ये मुहम्मद ने गढ़ लिया है, वगरा वगरा जुटलाना हो गया है, एक जुटलाना है, عمل से जुटलाना मान तो लिया अल्ला का कलाम है लेकिन उसकी हराम करदा शेय को अपने लिये हलाल किया हुआ हदीस नब्वी है मा आमना बिल्कुरान मन इस्तहला महारिमा हूँ उस शफ्क का कुरान पर कोई इमान नहीं है जो उसकी हराम करदा चीज को अपने लिये हलाल ठेरा ले इस से एतिबार से गोर कीजे और इसकी मिसाल भी दी हुए सुरह जुबा में मसलु लजीन हुम्मलु तौराता सुम्म लम यहमिलुहा का मसलु लहिमारे यहमिलु अस्फारा मेसा मसलु लजीन कज्जबु बे आयातिल्लाह मिसाल उन लोगों की जो हामिले तौरात बनाए गए थे और फिर उन्होंने उसकी जिम्मेदारी को अदा नहीं किया उसे गाइम नहीं किया उसकी आकाम पर अमल नहीं किया जैसे फर्माया है सुरह आराफ में कुल या हलल किताब कह दीजिए नबी सल्ली आर्श ए किताब वालो लस्तुम अला शैन हता तौकीम तौरात वल इन्जील वमा उन्जिल इलेकु मिर्रबेकु तौमारी कोई हैसित हमारी निगाह में नहीं है तौमारा मू नहीं है कि हमसे दौा करो जब तक कि तौरात और इन्जील को और जो कुछ नाजिल किया गया तौमारी तरफ उसे काइम नहीं करते है आज अल्ला हमारी दौाएं नहीं सुनता तीस तीस लाग जाकर हज करते हैं दुनिया के हालात में कोई जर्रा वराबर फर्काता है अवल्डो हराम के कमाई से हज हो रहा है जो हज है यही इसरे से जो कुछ करते गए थे सूधी कारुबार वो ही आकर दुबारा शूरू कर दिया सरकारी मुनाजब मैं तो जो निश्मत पहले ले रहे थे उसके बाद आकर शूरू कर दिया ये क्या है ये टकजीब बिल्यामल है जुटलाना है तुम ने अपना नसीब ये बना लिया है कि तुम कुरां को जुटला रहे हैं जैसे के उन्योंने जुटलाया था का मसलि लखिन अंक्षेमार wyst यहमल अस्फारा अस्फारा उनकी मिसाल उन गदों किसी है जिन पर किताबों का बोजलाद दिया गया मकालमातِ फलातुं गशड़ी बांदकर गदे के उपर रख दीजे तो क्या वो वाकी मंतगी और फल्समी बन जाएगा ये मिसाल अल्ला दे रहा है और ये मिसाल क्यों दी गई है इस आईने में हमें हमारी तस्वीर दिखाई गई है तुम अगर कुरान का हम अदा नहीं कर रहे तो तुम्हारी मिसाल वही है जो यहूद की थी बेसा मसल और कौम लजीना कजब हूँ बे आयातिल्ला बुरी मिसाल है उस कौम की जिसने अल्ला की आयात को जुटलाया तो जबान से तो यहूदियों ने कभी नहीं जुटलाया तुरात को अमल से जुटलाया है ये वो पांच मकामात हैं जिनमें अल्ला ताला ने खुद अपने कलाम की सरा बयान की है تعریف کی ہے उसकी अजमत को बेया किया है अब मैं आपके सामने एक हदीस रखना चाहता हूँ खुजूर ने क्या फरुआ है एक हदीस सुना चुका हूँ अनुस्मान इबन अफ़ान रजी लाह उता हूँ तुम में से बेटरीन लोगों है जो पुरान सीखें और सिखाएं ये हदीस बड़ी अजीब है ये तिर्मजी में भी है और दार्मी में है और इसके दावी हद्रत अली है रजी लाह उता हूँ अन अली रजी लाह उन्हु गाला हद्रत अली लाह उसल critic में आूनी समेटो रसूल्लाह उन्हा वाह व्यवी लुवादी को hayır मैंने सुना आल्लाह के रसूल्लाह को ये कहते हुए इन्हा सतकून अ फितनतuçन उन्करीब एक बहुत बगा फितना रुनमा होगा हद्रत अली लाह को मैंने अर्स किया बचने का निकलने का रास्ता कौन सा होगा जैसे आप बड़े बड़े हालों में देखते हैं एक्जिट अरब ममालिक में लिखा होता है मखरज अगर कहीं आग लग जाए कहीं दुआ बर जाए तो निकलो इनला जो रोश्णिया हैं उनके अंदर जो नीचे दर्वाजे हैं उनके तरह जाओ ये मखरज है जान बचाने कीज़े यहां एक लहज़ा तवक्फ करके हमारा और सहाबा का जो फर्क है उसको लोट कर लीज़े अगर हम होतें तो क्या पूछतें हुदूर ये फितना कब आएगा किदर से आएगा क्यों आएगा क्या होगा ये सारे सवालाद करते हैं जिनका अमल से कोई तालुक नहीं मालूमात है हज़र तयरी ने कुछ नहीं पूछा बस आपने फर्मा दिया कि बहुत बढ़ा फितना होगा तो बस हमें ये बताईए कि उससे निकलने का रास्ता क्या है अब सुनिए हुदूर की जबान से खुरान मदीद की मदा काला किताब उल्ला फितनों से बचाने वाली अल्ला की किताब है फीह नबव मा कबलकुम इसमें तुम से पहले जो थे उनके भी खबरे हैं गोम नूँ और गोम आद और गोम समून और गोम मदीन और आल फिराओन और सदूम और अमूरा की मस्तियों के हाला थें के नहीं वखबरो माबादकुम इसमें तुम्हारे बाद जो आने वाले हाला थें वो भी दर्ज है जरा खुदाई करके निकालना पड़ता है वरना हालाद मौजूद है एक उपर की चीज़े सामने की चीज़े एक जरा अंदर से खुदाई करके लेकिन ये कि खुदूर फर्मा रहे हैं खबरो माबादकू और जो भी अख्तिलाफात तुम्हारे दर्मियान होगे उनका फैस्दा भी इस किताब में मौजूद है का आश्च हम अपने मजभ इख्तिलाफात को रफा करने के लिए कुरान की तरह मुझूद करें जो हबलुल्ला है वातसिबू बहबल्लाह जमियां वला तफर्रकू तो फर्माया किताब अल्लाह फीह नबाओ मा कबलकू वा खबरू मा बादकू वा हुक्म मा बेनकू हुआल फस्ल लैसा बिल्हज्ल वा फैसल कुल कलाम है ऐसे यावा गोई नहीं है ये कुरान की आयात है इन्नहु लकॉलू फस्लू वमा हुआ बिल्हज्ल सुरह तारीच के अंदर आया तारीच में हुआ फस्लू नैसा बिल्हज्ली मन तरकहु मिन जबार इनकसमहु ल्लाह अगर कोई जबार शख्स अपनी सरकशी में इस कुरान को तर्क कर देगा अल्लाह उसे पीस कर रख देगा और जो कोई हिदायत हासिल करना चाहेगा कुरान के सिवा किसी और चीज़ से अल्लाह उसे लाजबन गुम्रा करेगा किताब हिदायत तो ये है तो एक और बहतरीन वीडियो डॉक्टर इसार अरहमत का इसमें दो चीज़ें मुझे बहुत ही अच्छी लगी तो इसमें जो नहींने स्टार्टिक में ही मैंचन किया थे कि इट डेजन मैटर कि आप कितना कुरान पढ़ते हो कितनी बार पढ़ लिया अपने अपनी जिंदगी में लेकिन जब तक आप उसको अच्छे से समझोगे नहीं तब तक सिर्फ कुरान पढ़ने का कोई फायदा नहीं क्योंकि अगर उसकी जो कहते है ना जो असल निचोड है कुरान का जब तक वो ही आपके अंदर नहीं गया तब तक सिर्फ बुक पढ़ने का क्या फायदा है तो इनसान को पढ़के कुरान को अच्छे से पढ़के समझ के उसका जो एक्स्ट्रेक्ट है उसको निकाल के अपने में लेकर आना और उन पे अमल करना वो ही एक सबसे अच्छी चीज होगी कि हाँ इनसान ने अगर कुरान को पढ़ा है तो वाकिए ही उन चीजों को फॉलो भी कर रहा है कि सिर्फ ऐसा नहीं ये मैंनी बॉरी मेंने कई वीडियो जैसे देखी है जिसमें डॉक्टर इसार हमेर काफ़ बार कम्प्रेन भी करते हैं कि जो अब भी चूलो ठीक है कि और भी जो लोग इसलाम एक्सप्ट करते हैं उनको तवरा ताइम लगता है सब चीजे समझने में सब चीजों को पॉलो करने में तो वो तो तो ठाइम लें लेंगे उसके बाद में समझ जाएंगे और पॉलो करने में लेकिन at least जैसे की मुसलिम्स की हर इंसान इस चीज की तो जरूर तारिफ परते हैं लेकिन मुसलिम्स में ही सिर्फ ऐसा होता है कि जो बच्चे होते हैं उनको initially पहले कुरान पढ़ना होता है, कुरान को समझदा होता है उसके बाद में ही उनकी जो स्कूल वगरा है वो स्टार्ट होते हैं लेकिन पहले कुरान प्रायती होती है, तो कुरान को पढ़ना समझना बहुत ज़रूरी है तो अगर इतना बच्पन से पढ़ने के बाद भी अगर गलत कर रहे हैं इतना कुछ जानने के बाद भी अगर आप प्रोपरली फॉलो नहीं कर रहे हैं तो वह तो फी ठीक बात नहीं है और इसी चीज़ से रेलेवन्ट है सेकंड पॉइंट भी जो कि था कि लोग हज करने जाते हैं हज करने के बाद में वहाँ पर अपने गुनाहों की माफी मांग लेते हैं उस रप के सामने रूते हैं बिलगते हैं कि हमें माफ कर दो हमने जितने भी गुनाह कर दी उनके लिए वो अपनी माफी मांगते हैं लेकिन वापिस आने के बाद वह वो फिर उनी घुरा हो ऑपिस में उलज जाते? उसी उसी दुलिए के पार में आपनी जिन्दीगी नहीं नहीं करे आते हैं आपके हाज को कुछी पाइदा नहीं नहीं रही है लेकिन यह सच है जब हम किसी ऐसी होली जगा पर जा रहे हैं और उस टाइम पर क्या होता है जब हम किसी भी स्प्रिच्वल प्लेस पर होते हैं वाके हम लोग बहुत चाज़ा खनेक्टिड फील करते हैं लेखने हैं हम फोर रव फोरा समने हैं और हम दिल खोल के रो सकते हैं इन खोल के उनने बिता सकते हैं खिमारी क्या परशानिया है लाइफ कीथ तो यह होता है कि जब हम अबने सरब से दिल खोल के बाते करते हैं और वह बहुत हैं तो उसके पात में वापस आने-क बात ना हम लोगों को वह गलतिय resonates रिपीट नहीं करनी चाहिए तो यह दोने चीजे में जो बहुत ही अच्छी लगी है जो डोक्टर इज्राद एमर बताई है और इसके इलावा जैसा की आइगेत की यह कुरान में ही लिखा हुआ है कि फितना के बारे में और उस टाइम पे प्रॉफर मुम्मद सलराव लही व होने वाला है फितना बन जाएंगे जो मुस्लिम से वो फितनाओं में बढ़ जाएंगे तो मतलब ऐसा नहीं है कि कुछ चीज ऐसे हो रही है इस टाइम पे जो कि उस टाइम पे नहीं लिखी गए पहले से ही लिखियों ही है यह सब बाते की फ्यूचर में जाकि इस ब होने है तो इसी लिए कहते हैं कि इन सब चीजों को जुटला बिल्कुल नहीं सकते और कुरान का थो हमें बता है कुरान में लिखा हुआ है अब को खुद की लवज है और इसको समझे की जुरूरत है बहुत एचा वीडियो है और आज की वीडियो को यहीं खत्म करते हैं लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो चैनल तो सब्सक्राइब कर दीजिए जाथ में बैल आइकन आएगा उसको प्रेस कर दीजिए आने वाले सारी वीडियो की नोटिफिकेशन यूट्यूब आपको भी तर रहेगा और अगर आपने वह लगी सब्सक्राइब किया हुआ है त तर नहीं घल आपको जो है तो समें वह सारी खिजर रहें लिजएब कर दो कि ऐता हुआ है तो